बात आपको समझना होगा कि ये जो English है ये लैंग्वेज है। ये क्या है बुआ जी? लैंग्वेज है, ठीक है। लैंग्वेज को सीखने में और बाकी किसी सब्जेक्ट को सीखने में बहुत फर्क होता है। फर्क इसलिए होता है क्योंकि भाषा वो माध्यम है जिससे आप किसी भी दूसरे सब्जेक्ट को पढ़ते हैं। अगर आपकी English खराब है तो दूसरा कोई भी सब्जेक्ट, कोई भी बुक अगर वो उस भाषा में लिखी हुई है तो आप उसको समझ नहीं पाएंगे। खराब भाषा का मतलब ये नहीं होता है कि आपको समझ में नहीं आएगा। हम्म, खराब भाषा का मतलब ये होता है कि आप वही समझेंगे जो आप समझना चाहते हैं। लेखक क्या कहना चाहता है, कॉन्सेप्ट क्या कहना चाहता है, वो आपको समझ में नहीं आएगा। जो आप समझना चाहते हैं वो आप समझ लेंगे। तो ये ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक है। या तो चीज़ों को सही से समझिए या नहीं समझिए, दोनों ठीक है। बट अगर मैं बोलूँ कुछ और और आप समझे कुछ और, तो ये प्रॉब्लम है। और ये प्रॉब्लम हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा मात्रा में देखी जाती है। इसका मूल कारण क्या है, आप इस बात को समझिएगा। हम लोगों को जब भी कभी English पढ़ाया गया है तो वो English कम और हिंदी व्याकरण ज़्यादा पढ़ाया गया है। आप इसको कुछ ऐसे समझिए कि जब नाउन पढ़ाया जाता है तो ब्रैकेट में संज्ञा लिखी जाती है। अब संज्ञा के पांच भेद, फिर नाउन के पांच भेद, और सबका हिंदी किया जाता है। निजवाचक संज्ञा, समूहवाचक संज्ञा, द्रव्यवाचक संज्ञा। तो दिमाग में हिंदी व्याकरण ही बैठा हुआ है। अब इसकी जो इसका ड्रॉबैक है वो मैं आपको समझाता हूं। ध्यान से इस बात को सुनने की आवश्यकता है हर एक व्यक्ति को, हर एक छात्र को, और जो भी English पढ़ते हैं, चाहे वो क्लास सिक्स का बच्चा हो, चाहे वो कॉम्पिटिटिव एरा का बच्चा हो, सबको ये बात समझना चाहिए। जैसे आप टेंस पढ़ने गए तो टेंस के ब्रैकेट में लिख दिया गया काल, ठीक है, भूतकाल, वर्तमान काल, भविष्य काल, ठीक है, लिख दिया गया। आपको पता है हिंदी में there are six types of present tense. Hindi व्याकरण में वर्तमान काल छह प्रकार का है, भूतकाल सात प्रकार के हैं। अब बताइए, और English में वो चार प्रकार का है। तो जब आप उस कॉन्सेप्ट को इस कॉन्सेप्ट में मिलाएंगे तो ये एक ऐसी खिचड़ी बनेगी कि ना तो ये English ग्रामर रह जाएगा, ना तो ये हिंदी व्याकरण रह जाएगा। और ये प्रॉब्लम हम सबके साथ हुई है। तो आज मैं आपको English बिल्कुल एक नए पैटर्न से, नए कॉन्सेप्ट से, जैसा कि मैं क्लास में बताता हूँ, अगर कोई क्लास के बच्चे होंगे तो, तो बिल्कुल समझ ही जाएंगे कि मैं कहाँ से English को उठा रहा हूँ, लेकिन ये सभी बच्चों के लिए है कि उस कॉन्सेप्ट को आप देखिए कि English को शुरुआत कहाँ से करना है।